क्या आपके पास smart watch है जैसा हमारे पास ये smart watch है और ये vote company का watch है तो अगर आपके पास vote company का watch है smart वाला तो आपने smart watch का आप जो time format होता है इसे आप कैसे change करेंगे क्योंकि अभी जो time format है ये हमारा 24 गंटे का लगा हुआ है लेकिन हम इसे 12 गंटे का करना चाहते हैं जैसे इसमें दिखा रहा है 23 बचकर 49 मिनट है तो इसका मतलब क्या है कि 23 से कब बज़ा हुआ है तो यानि कि 11 बचकर 49 मिनट हुए है तो वही आपको time format कैसे change करना है अपने यहां पर smart watch में तो इसके लिए आपको करना किया होगा आपको सबसे पहले अपने smart watch को आप अपने mobile से connect करने का मतलब है कि आपको इसका एक application आता है उसे download करके उस application से आपको connect करना होगा अगर आपने अभी तक अपने smart watch को connect नहीं किया है अपने mobile के application से तो आप कैसे connect कर सक पर मैंने पहले से वीडियो बना दिया है आप उस वीडियो को जरूर देख लेना आपको डिस्क्रिप्शिन में मिल जाएगा आप उस एप्लिकेशन को ओपें कर लीजे यहै वोट वायरलेस अब आप उस पर ओपन कर लीजे जैसे आप पर आपको एक setting मिलीगा आपको setting पर click करना होगा जैसा आप setting पर click करते हैं यहां पर आपको दिखाए देगा 24 öğar time आब आप इसे यहां से बंद कर दे जैसे आप इसे बंद कर देते हैं यह चालू कर दे तो इस तरीके से आपने स्मार्ट वाच में अपना टाइम फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं आपको कोई भी परिसानी नहीं मिलेगी अगर आप वोट का यहां पर स्मार्ट वाच यूज करते हैं तो आपको इस एप्लिकेशन से आसानी से आप कर पाएंगे तो मैं आसा करता वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ इसे सेर करिए तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में इस वीडियो के लिए इतना ही